सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे भी HCL Tech ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर थ्री के नंबर, और साथ में आप लोग देखोगे कंपनी ने जो डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है वो भी यहाँ पर बता दिया गया है। तो चलिए दिखाते हैं डिविडेंड की अगर बात करें तो बारह रुपये पर इक्विटी शेयर से कंपनी ने डिविडेंड की अनाउंसमेंट कर दी है, जिसकी डेट आप लोग देखोगे 20 जनवरी रखी गई है, रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी गई है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं रिजल्ट्स क्या आए हैं और मार्केट एक्सपेक्टेड रिजल्ट से कैसे है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे भी जो ऑल फिगर दे रखी है इन रुपीज लाख करोड़ में दे रखी है, और यहाँ पर जो है कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे और यहाँ पर क्वार्टर एंडेड और ये आपको नाइन मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू जो हमें इस क्वार्टर के दौरान होते हुए नजर आया भाई, यहाँ पर देख सकते हो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सत्ताईस हज़ार सैंतीस करोड़ का था और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में छब्बीस हज़ार नौ सौ साठ करोड़ का। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो जो रिवेन्यू रहा है उसमें जंप देखने को मिला है और वहीं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी आप लोग देखोगे इसके रिवेन्यू में जंप है। तो रिवेन्यू काफ़ी शानदार होते हुए नजर आया है। उसके बाद आप लोग देखो भी टोटल एक्सपेंसेस यानी जो कंपनी ने खर्चे किए हैं भाई, अब की बार कितने हैं बाईस हज़ार नौ सौ बयालीस करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे इक्कीस हज़ार नौ सौ नौ करोड़ के, और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में इक्कीस हज़ार आठ सौ सॉरी पाँच सौ अट्ठासी करोड़ के, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक्सपेंस में बढ़ोतरी है तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी एक्सपेंस में बढ़ोतरी है। लेकिन अब की बार जो रिजल्ट्स है ना भाई, आप लोग देखो जो रिवेन्यू इसका वो इसके एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब फिर कंपनी ने प्रॉफिट बनाया है। कितना प्रॉफिट बनाया चलिए देखते हैं भी net profit for the period या फॉर the year अगर बात करें तो अब की बार जो कंपनी ने प्रॉफिट दिया हुआ है पंद्रह सौ तेईस करोड़ का, जी हाँ एक हज़ार पाँच सौ तेईस करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक हज़ार दो सौ पचानवे करोड़ था और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट में जंप है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी प्रॉफिट में जंप देखने को मिला है। तो काफ़ी शानदार रिजल्ट्स आए हैं। उसी के चलते यहाँ पर आप लोग देखोगे भी ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर, तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पर जो दिया है वो है लगभग सोलह रुपये साठ सोलह छः का, जबकि प्रीवियस में क्या था चौदह पंद्रह और प्रीवियस ईयर के सेम में पंद्रह तेरह। तो ये इसके ईपीएस रहे हैं। तो मार्केट एक्सपेक्टेड रिजल्ट से कैसे क्या है, तो जहां से आप लोग देखोगे भी विप्रो के रिजल्ट शानदार हैं आज के दिन, उसके बाद HCL Tech के भी जबरदस्त आए हैं, इन्फोसिस और टीसीएस यानी IT sector के सभी स्टॉक्स जो जाने मानी कंपनियां मानी जाती हैं इंडिया के अंदर, उन कंपनियों के रिजल्ट्स बिल्कुल ओके आए हैं। जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स है उनसे कहीं अच्छे आते हुए नजर आए हैं, जिसकी वजह से मार्केट में आज हमें एक गजब की मोमेंटम देखने को मिली। और ये मोमेंटम आप लोग देखोगे मंडे के दिन भी ऐसे ही हमें बरकरार देखने को मिलेगी। तो चलिए भाई यहाँ पर देखोगे जो एक्सपेक्टेड ईपीएस था उससे कितना जाएगा, अभी टाइम तो सोलह छः का आया है और रिवेन्यू की अगर बात करें तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ सोलह का। अब आपको दिखाते हैं एक्सपेक्टेड रिवेन्यू और ईपीएस। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे जो एक्सपेक्टेड रिवेन्यू और ईपीएस हमें देखने को मिला अभी इस क्वार्टर के दौरान दिसंबर 2023 में, यहाँ पर देख सकते हो भी जो एक्सपेक्टेड रिवेन्यू था वो लगभग अट्ठाईस हज़ार सात करोड़ के आसपास का देखने को मिलना था, आया कितना है, अट्ठाईस हज़ार करोड़ प्लस आया है। उसके बाद ईपीएस आप लोग देखोगे फिफ्टीन पॉइंट टू वन का हमें एक्सपेक्टेड था, लेकिन आया कितने का, सोलह प्लस का आया है। तो रिजल्ट्स बिल्कुल शानदार है स्टॉक में। मंडे के दिन भी आप लोग देखोगे गजब की रैली बनते हुए नजर आएगी। And thank you for watching the video.